Hello students, welcome to my YouTube channel maths idol. Myself doctor kavita gupta। बच्चों, मैं आज आपको Sylow theorems में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी कि how the Sylow theorems can be applied on a group of order 30। आप देखोगे कि इससे आगे का जितना चैप्टर बचाना है उसमें डिफरेंट ऑर्डर के ग्रुप्स आपको मिलेंगे और उसके ऊपर हम Sylow theorems लगा लगा के बड़े इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स निकालते हैं। तो आज आप सबसे पहला एग्जाम्पल कर रहे हो Sylow theorems का, की, का एप्लीकेशन पार्ट का कि ग्रुप ऑफ ऑर्डर 30 के बारे में हमें कितनी चीज़ें पता चल जाती हैं Sylow theorems लगाने से। तो let us start बच्चों। <clears throat> मैं सजेस्ट करूंगी बच्चों, देखो लंबा बहुत है क्योंकि आज मैं बहुत सारे चीज़ें आपको एक ही क्वेश्चन में कराने वाली हूँ, बट ये आपका बेस तैयार कर देगा आगे के चैप्टर के लिए। आप इसको दो बारी देखना, ये जो भी है अपने हाथ से लिख लेना और थोड़े स्टेप्स आपको अगर एक बारी लर्न हो गए तो आप देखोगे कि आगे का चैप्टर आपको पूरा समझ आ जाएगा, बहुत अच्छे से आप खुद ही करने लग जाओगे और आपको इंटरेस्ट भी आएगा। ठीक है बेटा, तो हमारे पास क्या है बेटा, सबसे पहले कि a group of order 30 is not simple. Simple को थोड़ा सा रिकॉल कर लीजिए, मैंने लास्ट में डेफिनेशन दी थी आपको सिंपल की कि सिंपल तब होता है एक ग्रुप जब उसके दो ही नॉर्मल सब ग्रुप्स हों, एक आइडेंटिटी और एक वो खुद। ठीक है, अब इन नॉट सिंपल का मतलब हो गया कि इन दोनों के अलावा भी उसके पास नॉर्मल सब ग्रुप्स अवेलेबल हैं। आपको ये प्रूफ करना है कि कोई भी ग्रुप ऑर्डर 30 का तो उसके पास आइडेंटिटी और वो ग्रुप खुद और उसके अलावा भी नॉर्मल सब ग्रुप्स अवेलेबल हैं, तभी वो नॉट सिंपल है। तो देखो हम साइलो के थ्योरम्स लगा के निकालेंगे। अब ऑर्डर ऑफ जी आपको क्या दे रखा है, 30। इस 30 का प्राइम फैक्टराइजेशन मैंने किया तो मुझे मिला 2, 3 और 5। अब पहले साइलो की फर्स्ट थ्योरम लगाते हैं। तो आप देखिए साइलो की फर्स्ट थ्योरम में मुझे पता चला कि 2 डिवाइड्स ऑर्डर ऑफ जी। इसका मतलब साइलो की फर्स्ट थ्योरम कह रही है कि जी के पास एक एक सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर 2 जरूर होगा, पर मुझे तो बात साइलो की करनी है तो मैंने साइलो की डेफिनेशन भी साथ में लगा ली कि 2 तो डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ जी को, बट 2 स्क्वायर नहीं डिवाइड करता। बेटा यहाँ से देख लिया करो, ये जो भी पावर लिखी है ना इसमें 2 की पावर 1 है ना, तो मैक्सिमम 2 की पावर 1 तक का ही डिवाइड करेगा, उससे ज़्यादा नहीं करेगा। ठीक है, तो 2 की पावर 1 डिवाइड करता है बट 2 स्क्वायर नहीं डिवाइड करता। इसका मतलब जो मैक्सिमम ऑर्डर का सब ग्रुप मिल रहा है वो ऑर्डर 2 मिल रहा है, तो इसको हम क्या बोल देंगे, साइलो 2 सब ग्रुप। तो G has Sylow 2 subgroup of order 2। समझ आ गया सबको? ऐसे ही बेटा 3 के ऊपर लगाओ, 3 की मैक्सिमम पावर इसमें 1 दिख रही है ना, तो साइलो 3 सब ग्रुप कितने ऑर्डर का मिल जाएगा, ऑर्डर 3 का मिल जाएगा। ऐसे ही 5 की भी मैक्सिमम पावर 1 है ना, तो 5 डिवाइड करता है बट 5 स्क्वायर नहीं डिवाइड कर रहा, तो हमारे पास साइलो 5 सब ग्रुप मिल जाएगा ऑर्डर 5 का। अब हमें ये तो मिल गए 2, 3 और 5 ऑर्डर के साइलो सब ग्रुप्स मिल गए हैं। ठीक है, तो आप साइलो की थर्ड थ्योरम लगाएंगे। तो साइलो की थर्ड थ्योरम हमारे को क्या कहती है कि नंबर ऑफ साइलो, अब जितने भी सब ग्रुप्स हमारे पास निकले हैं ना, इनका नंबर निकालने का तरीका किसके पास था, साइलो की थर्ड थ्योरम के पास था। रिकॉल कर ले, साइलो की थर्ड थ्योरम कह रही थी number of Sylow P sub groups is N P equal to one plus K P where one plus K P divides M. वही इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे। देखो ऑर्डर ऑफ जी आपके पास टू, थ्री और five, two multiplied by three multiplied by five है। ठीक है बेटा, तो अब देखो आप निकाल रहे हो एन टू, एन टू निकाल रहे हो, तो एन टू का फॉर्मूला हो गया वन प्लस टू के। अब आपको लिखना है one plus two K divides M, तो one plus two K divide M, ये एम कहाँ से आएगा? देखो आप आंसर टू का निकाल रहे हो ना, तो ऑर्डर ऑफ ग्रुप में ना टू को छोड़ दो, बाकी का जो बचा हुआ नंबर है वो एम हो जाएगा। ठीक है, तो ऑर्डर ऑफ ग्रुप में मेरे पास two into three into five है, तो टू वाले का तो मैं आंसर निकाल रही हूँ, तो जो बाकी का बचा हुआ नंबर है उसको एम लेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन। ठीक है, तो मेरे पास आ गया one plus two K divides fifteen. तो वन प्लस टू के अगर फिफ्टीन को डिवाइड कर रहा है तो फिफ्टीन के डिवाइजर्स निकाले तो मेरे पास क्या है, वन थ्री फाइव और फिफ्टीन। अब या तो वन प्लस टू के की वैल्यू वन है या थ्री है या फाइव है या फिफ्टीन है, तो हम कैसे देखेंगे कौन से वाला है। मैंने चारों के केस बना लिए, वन प्लस टू के को वन लिया तो इसको सॉल्व करके मुझे मिला K belongs to zero, K equal to zero which is an integer, तो ये केस इज पॉसिबल, ये अभी तक तो पॉसिबल दिख रहा है। ठीक है, फिर मैंने वन प्लस टू के की वैल्यू थ्री डाली और के की वैल्यू निकाली तो यहाँ से भी के इक्वल टू वन आ गया which belongs to integer, so this case is also possible. One plus two K की वैल्यू फाइव हो गई तो यहाँ से सॉल्व किया तो के टू आ गया, इधर से सॉल्व किया तो ये भी सेवन आ गया, सारे के सारे इंटीजर आ रहे हैं, तो अभी तक तो यही समझ आ रहा है कि सारे केसेस पॉसिबल है। तो इसका मतलब N two equal to one plus two K की ये चारों वैल्यूज पॉसिबल हैं। तो मुझे पता चला कि जी हैज़ ईदर वन थ्री फाइव और फिफ्टीन, ये सारी की सारी पॉसिबल है। कई बार ना बेटा ऐसा हो जाता है कि ये इंटीजर नहीं आ रहा, तो अगर इंटीजर नहीं आ रहा तो वो वाला केस तो रूल आउट हो जाता है, तो उसको हम साइड ही कर देते हैं, उसको फिर हम देखते ही नहीं है। अब मुझे देखना है कि इनमें से कौन सा वाला केस ठीक है। ठीक है, तो अभी मैंने इसको साइड में कर लिया कि जी के पास ये सारी पॉसिबिलिटीज हैं Sylow two sub group of order two के लिए। अब हम निकालते हैं ऐसे ही सेम, क्योंकि हमारे पास two into three into five है, साइलो टू सब ग्रुप्स में है, थ्री सब ग्रुप्स में है, फाइव सब ग्रुप्स में है। तो अब हम साइलो थ्री सब ग्रुप के ऊपर थर्ड थ्योरम लगाएंगे। तो थर्ड थ्योरम साइलो की है कि N P equal to one plus K P. अब पी की जगह थ्री डाल दिया तो क्या आ गया, one plus three K which divides M. अब एम क्या होगा, देखो ऑर्डर ऑफ ग्रुप आपके पास है two into three into five. मैंने कहा जिसका आंसर निकाल रहे हो उसको छोड़ दो, बाकी का बचा हुआ नंबर एम है। तो मैं थ्री का आंसर निकाल रही हूँ ना, इसको छोड़ दो, बाकी क्या बच गया टू और फाइव, तो टू फाइव ज़ा टेन, तो एम की वैल्यू क्या आ गई, टेन आ गई। तो वन प्लस थ्री के किसको डिवाइड करेगा बेटा, टेन को डिवाइड करेगा। तो टेन को डिवाइड करेगा तो टेन के डिवाइजर्स कौन कौन से हैं, वन टू फाइव और टेन आ गया। तो अब हम देख लेते हैं कि ये सारे भी पॉसिबल है या इनमें से कोई पॉसिबल नहीं है, तो उसको साइड कर देंगे। तो मैंने ऐसे केसेस बना लिए।
वन प्लस थ्री के को वन लिया तो के की वैल्यू जीरो आ गई। वन प्लस थ्री के को टू लिया, इसको सॉल्व किया तो आप देखो बेटा मेरे पास वन बाय थ्री आ गया which is not an integer तो मुझे पता चला कि ये केस तो पॉसिबल नहीं है। फिर हमने वन प्लस थ्री के को फाइव लिया तो यहाँ से भी ये नॉट एन इंटीजर आ गया तो ये केस भी पॉसिबल नहीं हुआ तो इसको भी काट दिया। वन प्लस थ्री के को टेन लिया तो के की वैल्यू थ्री आ गई तो ये केस तो पॉसिबल हो गया। तो मुझे यहाँ से क्या पता चला, सिर्फ एक ये वाला केस और एक ये के इक्वल टू जीरो के कॉरेस्पॉन्ड और के इक्वल टू थ्री थ्री के कॉरेस्पॉन्डिंग केसेस ट्रू है। इसका मतलब के इक्वल टू थ्री से मुझे मिल रहा था एन पी की वैल्यू वन और के सॉरी के इक्वल टू जीरो से वन मिल रहा था और के इक्वल टू थ्री से मुझे एन पी मिल रहा था टेन। तो इससे मुझे पता चल गया कि जी के पास या तो वन या फिर टेन साइलो थ्री सब ग्रुप्स हैं, ठीक है, जिनका ऑर्डर थ्री है। क्लियर? तो जैसे मैंने क्या किया है अभी तक क्वेश्चन के अंदर बेटा, मैंने ऑर्डर ऑफ जी लिखा two into three into five, Sylow की फर्स्ट थ्योरम लगा के मुझे पता चला इसके पास साइलो टू सब ग्रुप है, साइलो की फर्स्ट थ्योरम से ही पता चला साइलो थ्री सब ग्रुप्स भी हैं और साइलो के फाइव सब ग्रुप्स भी, साइलो फाइव सब ग्रुप्स भी जी के पास हैं। फिर मैंने साइलो की थर्ड थ्योरम लगाई, उससे मैंने एन थ्री निकाल लिया, एन एन टू निकाल लिया, एन थ्री निकाल लिया और एन फाइव निकाल लिया। आपको कोई भी क्वेश्चन दिया जाएगा उसमें आपको शुरुआत ऐसे ही करनी है, पहले साइलो की फर्स्ट थ्योरम निकाल के पॉसिबिलिटीज देखनी है कि कौन कौन से साइलो सब ग्रुप्स मेरे पास हो सकते हैं, फिर कितने हैं, ठीक है, वो सब देखने हैं। तो N two, N three, N five मैंने इस क्वेश्चन में ऐसे निकाल लिया। अब हम देखते हैं कि साइलो के फाइव सब ग्रुप्स कितने होंगे। तो एन फाइव निकाला, एन फाइव हो गया वन प्लस फाइव के। अब देखो ऑर्डर ऑफ जी था आपके पास two into three into five, five का तो आंसर निकाल रही हूँ ना, फाइव को छोड़ दो, बाकी का बचा हुआ नंबर एम है, तो एम हो गया सिक्स, तो सिक्स हो गया तो ये पॉसिबिलिटी आ गई वन टू थ्री और सिक्स। अब फिर से आप एन फाइव की वैल्यू वन प्लस फाइव के को वन डाला, एक बारी टू डाला, एक बारी थ्री और एक बारी सिक्स डाल के के की वैल्यूज निकाल ली, तो के की वैल्यू एक बार जीरो आई है यहाँ पे, तो ये पॉसिबल केस हो गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे नहीं आ रहा था इंटीजर सॉल्व करने पे, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं आया और ये ये पॉसिबल आ गया, ठीक है। तो मेरे पास दो पॉसिबिलिटीज आ गई यहाँ से कि जी हैज इधर वन और सिक्स साइलो साइलो फाइव सब ग्रुप्स। तो अब मेरे पास कितने केसेस बन गए आप ना, अब मैं साइलो टू के अंदर तो क्योंकि बहुत सारी चॉइसेस आ गई थी ना, साइलो थ्री और फाइव में चॉइसेस कम थी, तो मैं साइलो थ्री और फाइव को ही कंसीडर कर लेती हूँ क्योंकि वहीं से मुझे बहुत कुछ पता चल जाएगा पहले। तो मेरे पास जो केसेस निकल कर आ सकते हैं, देखो मेरे पास एन थ्री की पॉसिबिलिटीज आई थी वन और टेन और एन फाइव की पॉसिबिलिटीज आई थी वन और सिक्स। अब है एन थ्री वन और टेन में से कोई एक चीज़ ट्रू और वन और सिक्स में से भी कोई एक ही चीज़ ट्रू है, क्योंकि एक ग्रुप के पास मैं ये तो नहीं बोल सकती एक भी है और दस भी है, ठीक है ना। तो ये दोनों में से कोई एक ट्रू है। अब कौन सा ट्रू है हमें कैसे पता चलेगा, तो हमने क्या किया, सारे कॉम्बिनेशंस बना लिए। देखो वन का वन के साथ बनाया तो ये केस वन आ गया, वन का सिक्स के साथ कॉम्बिनेशन बनाया तो टू आ गया, टेन का वन के साथ कॉम्बिनेशन बनाया ये आ गया, टेन का सिक्स के साथ बनाया तो ये आ गया।
ये चार पॉसिबल केसेस हैं, मैं इनमें से देखती हूँ कि कौन सा वाला पॉसिबल है, ठीक है। कोई एक ही पॉसिबल है, इनमें सारे पॉसिबल नहीं होंगे, ठीक है। तो कौन से वाला पॉसिबल है मैं वो निकालती हूँ। तो मैं आपको कह रही हूँ कि सबसे पहले मैं ये शो कर देती हूँ कि केस फोर जो है ना वो पॉसिबल नहीं है, ये वाला केस पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं है पॉसिबल, ये देखो आप, देखो केस फोर है N three equal to ten और N five equal to six. इसका मतलब है कि जी ग्रुप के पास टेन साइलो थ्री सब ग्रुप्स हैं और सिक्स साइलो फाइव सब ग्रुप्स हैं, ठीक है। और ये एन थ्री जो है ना ये टेन साइलो सब ग्रुप है, तो मैंने कहा सपोज कर लो ये जो ten distinct Sylow sub groups of order three है ना, इनका नाम मैंने रख दिया H one H two H ten तक। ये टेन साइलो सब ग्रुप्स आ गए आपके पास। और जो छः Sylow N five equal to six है ना, छः साइलो फाइव सब ग्रुप्स जो हैं उनका नाम मैंने रख दिया K one K two till K six, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको ये शो करना चाहती हूँ कि ये जो H one H two H ten है ना, साइलो के जो दस सब ग्रुप्स मैंने लिए हैं, इनके अंदर सिवाय आइडेंटिटी के कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। आइडेंटिटी तो ज़रूर होगा क्योंकि ग्रुप्स है तो ग्रुप के पास आइडेंटिटी तो ज़रूर होती है, तो इन सबका कॉमन एलिमेंट सिर्फ और सिर्फ आइडेंटिटी है। पहले मैं ये शो कर देती हूँ। तो देखिए बेटा, आप सबको पता है intersection of two sub group is always a sub group. तो H I intersection H J जो है, एच आई भी सब ग्रुप है, एच जे भी सब ग्रुप है, तो H I intersection H J जो है आपका सब ग्रुप ऑफ जी होगा। सब ग्रुप है तो वो अपने आप में ग्रुप है, ग्रुप है तो ग्रुप की सारी प्रॉपर्टीज को होल्ड करता है। तो आपको तो ये भी पता है कि H I intersection H J is a subset of H I, तो इसका मतलब H I intersection H I J जो है ना ये सब ग्रुप ऑफ एच आई भी बनेगा, ठीक है ना, क्योंकि ग्रुप की सारी प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा था और इसका सबसेट है तो ये अपने आप में इसका सब ग्रुप भी बन गया। अगर सब ग्रुप है तो लैग्रेंजिस थ्योरम आपको क्या कहती है, order of H I intersection H J divide करेगा ऑर्डर ऑफ एच आई को। और ऑर्डर ऑफ एच आई क्या है, आपने एच आई क्या लिया हुआ है, देखो इधर Sylow sub group of order three लिया हुआ है, ऑर्डर ऑफ एच आई आपके पास थ्री है, तो order of H I intersection H J क्या हो जाएगा, या तो वन या फिर थ्री, दोनों में से कोई एक होगा। यहाँ पे और होता है वन और थ्री। अगर सपोज कर लो ऑर्डर इसका थ्री है तो थ्री ही ऑर्डर एच आई का भी था और थ्री ही ऑर्डर एच जे का भी था, क्योंकि ये सारे Sylow three sub groups of order three थे, तो order of H I intersection H J भी थ्री आ गया, जो कि एच आई और एच जे के बराबर है। अब हमें ये भी पता है कि H I intersection H J is a subset of H I and H I intersection H J is a subset of H J. अब ये इसके सबसेट भी हैं और ऑर्डर भी है सेम है, ऑर्डर सेम है मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट सेम है, तो ये इसका मतलब क्या हो गया, आपस में बराबर हो गए, ठीक है। तो अगर H I intersection H J H I भी बन गया और एच जे भी बन गया, तो ये दोनों के दोनों एच आई और एच जे बराबर हो गए। अगर ये दोनों बराबर हो गए तो ये तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गई। क्यों कॉन्ट्राडिक्शन हो गई, क्योंकि हमने तो ये ले रखा था कि एच आई और एच जे इंटर जो है दोनों के दोनों डिस्टिंक्ट है। हमने यहाँ पे लिया था ना, ये देखो these are distinct Sylow P sub groups, ठीक है ना। तो ये एच टेन तक जितने भी थे ये सारे डिस्टिंक्ट थे, पर हमारे तो सेम आ गए। इसका मतलब order of H I intersection H J जो है थ्री नहीं है। अगर थ्री नहीं है तो फिर क्या पॉसिबिलिटी बची, सिर्फ एक अकेले वन की बच गई। तो अगर वन ऑर्डर हो गया तो इसके पास एक ही एलिमेंट होगा आइडेंटिटी, क्योंकि जब ऑर्डर वन आता है तो आपको पता है आइडेंटिटी तो जरूर होगी उसके पास, तो H I intersection H J क्या आ गया, आइडेंटिटी आ गया, ठीक है। तो मुझे अब ये पता चला कि साइलो थ्री सब ग्रुप्स जो थे वो टेन डिस्टिंक्ट थे और उनके पास एक ही कॉमन एलिमेंट था, that is identity, ठीक है बेटा। अब मैंने क्या किया, नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट करने हैं मुझे इनके अंदर कितने हैं, तो मैंने कोई भी एक आर्बिट्ररी एलिमेंट ले लिया A H belongs to H I. तो फिर से आपको पता है लैग्रेंजिस थ्योरम की करोलरी है कि order of A divides order of the group, तो order of the element divides order of the group आ गया। एच आई का ऑर्डर थ्री था तो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट क्या आ गया, या तो वन आ गया या फिर थ्री आ गया। अगर ऑर्डर ऑफ ए थ्री आ जाता, मान लीजिए इसका एलिमेंट का ऑर्डर थ्री है तो ऑर्डर ऑफ एच आई भी तो थ्री था, तो अगर ये क्या बना देगा, एच आई को साइक्लिक बना देगा, साइक्लिक वर्ड है ये, एच आई जो हो जाएगा साइक्लिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि a group of prime order is always cyclic. तो हमारा group of prime order cyclic है तो एच आई साइक्लिक था, साइक्लिक था और ए उसका क्या बन गया, जनरेटर बन गया। तो number of elements of order three in a cyclic group, ये भी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है आपकी कि अगर कोई ग्रुप साइक्लिक है तो number of elements of order D in that cyclic group is phi D, where phi is an Euler phi function. तो number of elements of order three कितने आएँगे साइक्लिक ग्रुप के अंदर, फाइव थ्री। फाइव थ्री की वैल्यू क्या होगी, ये थ्री प्राइम नंबर है तो three minus one which is equal to two. ये फाइव क्या है, आइलर फाइव फंक्शन, सब बच्चों ने पढ़ रखा होगा ये कि number of elements of order D in a cyclic group is phi D. तो डी की वैल्यू यहाँ पे थ्री थी तो हमने फाइव थ्री निकाल दिया। फाइव थ्री की वैल्यू प्राइम नंबर की वैल्यू होती है phi P equal to prime minus one, तो फाइव थ्री आ गया आपके पास टू। तो हमें पता चला कि एच आई के पास दो एलिमेंट्स हैं ऑर्डर थ्री के, तो एक एच आई मतलब एच वन जो हो गया उसके पास भी दो एलिमेंट आ गए, एच टू के पास भी टू एलिमेंट्स आ गए ऑर्डर थ्री के, ऐसे मेरे पास एच टेन तक है तो सबके पास दो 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 आ गए, तो कितने हो गए two into ten twenty elements. तो ट्वेंटी एलिमेंट्स तो ऑर्डर थ्री के आ गए हमारे पास, ठीक है। तो हमारे को पता चला कि हमारे ग्रुप जी के अंदर अब ट्वेंटी एलिमेंट्स हो गए ऑर्डर थ्री के, there are twenty elements of order three. अब ये बात याद रखना। अब सेम काम जैसे आपने एच आई के लिए किया ना, सेम काम हम के आई के लिए कर लेंगे। ये के आई क्या थे, ये थे साइलो फाइव सब ग्रुप्स, ठीक है। तो छह थे हमारे पास साइलो फाइव सब ग्रुप। जैसे आपने शो किया ऊपर H I intersection H J is identity, ऐसे ही आपका यहाँ पे भी आ जाएगा K I intersection K J is identity. बिल्कुल एग्जाम में भी आप लिख सकते हो, similarly we can show this thing, बिल्कुल सेम है क्योंकि। फिर आपके पास क्या आएगा, ऑर्डर ऑफ ए, हमने ए कोई भी एक एलिमेंट लिया के आई का, तो आपको पता है order of the element divides order of the group, तो ऑर्डर ऑफ ए डिवाइड्स करेगा ऑर्डर ऑफ के आई को। के आई का ऑर्डर फाइव है तो ऑर्डर ऑफ ए के पास दो पॉसिबिलिटी आ गई फिर से वन और फाइव, बिल्कुल सेम पहले जैसा ही करना है आपको।
तो order of ए अगर फाइव है तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने आएंगे साइक्लिक ग्रुप के अंदर, क्योंकि के आई भी साइक्लिक हो गया ना, group of order prime is always cyclic, तो number of elements of any order in a cyclic group we can always find. तो ऑर्डर फाइव के कितने एलिमेंट आ जाएंगे, फाइव फाइव, फाइव फाइव कितना होता है, फाइव माइनस वन फोर। तो आपको पता चला चार एलिमेंट होंगे ऑर्डर फाइव के। तो हमारे को पता चला के वन के पास चार एलिमेंट, के टू के पास चार एलिमेंट ऑर्डर पाँच के, के थ्री के पास भी चार, ऐसे के फोर के पास भी चार आएंगे, के फाइव के पास भी फोर आएंगे, के सिक्स के पास भी फोर आएंगे। तो कितने हो गए, four into six twenty four. तो हमें पता चला हमारे ग्रुप जी के अंदर, ग्रुप जी के अंदर ट्वेंटी एलिमेंट्स तो निकले ऑर्डर थ्री के और ट्वेंटी फोर एलिमेंट्स निकल गए ऑर्डर फाइव के। तो टोटल कितने एलिमेंट निकाल लिए हमने, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर यानी कि फोर्टी फोर। ये तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि ग्रुप के खुद के पास ही ऑर्डर थर्टी था, है ना। ग्रुप के पास ऑर्डर थर्टी था तो उसके पास number of elements order thirty, number of elements जो थे थर्टी हो सकते थे, यहाँ पर हमने तो फोर्टी फोर निकाल दिए। तो इसका मतलब ये कॉन्ट्रडिक्शन आ गई। इसका मतलब केस फोर जो मैंने लिया था ना कि N three equal to ten और N five equal to six, ये केस तो पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो ये केस तो पॉसिबल नहीं है, तो बाकी के जो तीन बचे हुए केसेस हैं अब उनमें से कोई एक पॉसिबल होगा। तो अब हम देखते हैं केस वन को कि वो पॉसिबल है कि नहीं है। केस वन है मेरा N three equal to one और N five equal to one. याद है ना सबको कि हमने चार केसेस बनाए थे, कौन कौन से बनाए थे, N three one, N five one, फिर इधर टेन था और इधर वन था, फिर इधर वन था, इधर टेन था और एक टेन और सिक्स, इधर सिक्स था सॉरी, और एक था टेन और सिक्स वाला। ये सारे कॉम्बिनेशन बनाए थे ना हमने। तो टेन और सिक्स वाला केस तो खत्म हो गया। अब हम पहले केस पे आ गए N three equal to one और N five equal to one. अगर एन थ्री वन है इसका मतलब इसके पास एक ही साइलो थ्री सब ग्रुप है, N five equal to one है, it means that इसके पास एक ही साइलो फाइव सब ग्रुप है। तो हमारे पास क्या होगा, यूनिक साइलो सब ग्रुप्स हो गए। यूनिकनेस से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट मैंने आपको करवाया था लास्ट क्लास में कि यूनिकनेस से हमें पता चलता है नॉर्मल। तो ये जो साइलो थ्री सब ग्रुप और साइलो फाइव सब ग्रुप आए ना, ये दोनों के दोनों नॉर्मल निकल कर आ गए, ठीक है। तो एन फाइव अगर वन है तो ये, अ, यूनिक हुआ, यूनिक है तो साइलो फाइव सब ग्रुप भी यूनिक हो गया, ठीक है, नॉर्मल हो गया सॉरी। इसका मतलब नॉर्मल सब ग्रुप मिल गया आपको ऑर्डर फाइव का। तो अगर एक भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप मिल गया तो वो सिंपल नहीं रहा, क्योंकि सिंपल की डेफिनेशन कह रही थी या तो आइडेंटिटी या ग्रुप खुद, यही दो नॉर्मल सब ग्रुप होने चाहिए। तो आइडेंटिटी होता तो ऑर्डर वन आता, ग्रुप होता तो ऑर्डर थर्टी आ जाता, पर मेरे पास तो साइलो फाइव सब ग्रुप निकल आया ऑर्डर फाइव का, जो कि नॉर्मल है। तो इसका मतलब एक प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप मिल गया, प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप मिल गया तो जी सिंपल नहीं रहा, ठीक है बेटा। तो जो मैंने एक्चुअल में प्रूफ करना था वो मैंने कर लिया, बट अभी भी मैं इसके अंदर sylow theorems लगा के बहुत सारी डिडक्शंस निकाल सकती हूँ, ठीक है।
तो मैं आपको सारा काम करवा दूंगी, ठीक है। तो किसी बच्चे ने जो ये करना हो कि जी इज नॉट सिंपल, तो वो यहीं पे केस को ख़त्म कर सकता था। <coughs> यहाँ पे इस वाले केस में हमें पता चल जाता है कि वो सिंपल नहीं है। अब केस टू के ऊपर आ जाओ। अगर केस वन भी हमने छोड़ दिया, केस अब हम केस वन देख चुके और क्या था आपके पास, केस फोर भी नहीं हुआ था। केस टू पे आ जाओ। केस टू अगर हम लेते हैं तो वो है मेरे पास N three equal to one और N five equal to six. तो हमारे पास एन थ्री अगर वन है, बेटा जब भी यूनिकनेस मिल जाए ना तो नॉर्मल वाला कॉन्सेप्ट जरूर यूज करें। तो हमारे को पता चला कि जी के पास Sylow थ्री सब ग्रुप यूनिक है, यूनिक है तो नॉर्मल है, नॉर्मल है तो फिर से वो नॉट सिंपल आ गया आपके पास, ठीक है। तो केस टू से भी हमें पता चल गया कि it is not simple. Case third के ऊपर आ जाओ, बचा हुआ केस, केस थर्ड में भी N five equal to one है, जब तक N five equal to one है तो आपके पास नॉट सिंपल का केस है। तो कोई सा भी केस बच जाए ऊपर हमें शो, अगर क्वेश्चन ये कह रहा है जी इज नॉट सिंपल, तो आपने दिखा दिया फोर्थ केस पॉसिबल नहीं है, बाकी तीनों के अंदर वन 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 कहीं ना कहीं तो है ही, वन है तो वहीं से यूनिक आ जाएगा, यूनिकनेस आ जाएगी तो वहीं से नॉर्मल आ जाएगा। तो हमें ये पता चल गया कि इन तीनों में से कोई सा भी केस पॉसिबल हो, सिंपल की बात तो हम वहां पे देख लेंगे कि जी इज नॉट सिंपल, ठीक है। तो ये जो पहला पार्ट हमने प्रूफ करना था ना कि जी इज नॉट सिंपल, वो तो मेरा हो गया। अब हम बताते हैं कि मान लीजिए आपसे कोई कह दे कि ऑर्डर ऑफ ग्रुप अगर थर्टी है तो आप प्रूफ कीजिए कि G has a normal sub group of order fifteen, कि जी के पास एक नॉर्मल सब ग्रुप जरूर होगा ऑर्डर फिफ्टीन का, ये आपको प्रूफ करना है। तो फिर आप ये वाला आर्ग्यूमेंट देंगे जो मैं अब दे रही हूँ। देखो ऊपर हमने जितनी भी बात करी उसके अंदर हमें ये तो समझ आ गया कि एन थ्री अगर वन है और या तो इधर एन थ्री इज वन और N five equal to one. ध्यान से देखना, ये ये नहीं लिख रहा कि केस वन, ये ये लिख रहा है कि चार केस में से चौथा केस जो था जिसमें हमने लिया था N three equal to ten और N five equal to six, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर पॉसिबल है तो case one, case two, case three है, और केस वन के अंदर हो या टू हो या थ्री हो, उनमें से किस कोई एक चीज तो यूनिक जरूर है, या तो N three equal to one है या N five equal to one है, ठीक है। कहीं एक जगह तो वन जरूर है बाकी के तीनों केसेस में। इसका मतलब या तो साइलो थ्री सब ग्रुप या फिर साइलो फाइव सब ग्रुप नॉर्मल तो जरूर है, ठीक है ना, क्योंकि यूनिकनेस से हमें नॉर्मल मिल रहा था। तो हमने कहा मान लीजिए अगर ऑर्डर थ्री वाला नॉर्मल था तो उसका नाम हमने पी रख दिया, और अगर Sylow five sub group of order five वाला नॉर्मल था तो उसका नाम हमने क्यू रख दिया, ठीक है। तो हमें क्या पता चल गया कि या तो पी या फिर क्यू, एटलीस्ट पी और Q is normal in G, तो हमें ये पता चल गया। अब आप देखिए कि आपको पता होना चाहिए प्रोडक्ट ऑफ सब ग्रुप्स कि हमारे पास प्रॉपर्टी है कि अगर एक नॉर्मल हो और दूसरा सिर्फ सिंपल सब ग्रुप हो तो भी एच के सब ग्रुप बन जाता है ग्रुप जी का।
ठीक है, पर हमारे पास तो दोनों आ गए, हमारे पास तो ज़्यादा ही आई हुई है चीज़। ठीक है, तो मैंने इसी का थ्योरम का इस्तेमाल किया कि एक नॉर्मल है और दूसरा सब ग्रुप है, तो उनका नहीं, दोनों नहीं आए हुए हमारे पास नॉर्मल, हमारे पास एक ही है, at least one, one of P और क्यू इज नॉर्मल। तो मान लो अगर पी नॉर्मल है और क्यू खाली सब ग्रुप है तो भी पी क्यू जो है उसका सब ग्रुप बन जाएगा जी का, और अगर क्यू हो गया, अ, नॉर्मल और पी हो गया सब ग्रुप तो भी पी क्यू उसका सब ग्रुप बन जाएगा। ये मेरी प्रॉपर्टी है। तो मेरे को पता चला P Q is a subgroup of G. ठीक है, अब हम क्या यूज कर रहे हैं, देखो आपको पता है intersection of two subgroup is always a subgroup, तो पी इंटरसेक्शन क्यू क्योंकि सबसेट है पी का, तो P intersection Q is a subgroup of P आ गया, P intersection Q always a subgroup of Q भी है। तो लग्रांजेस थ्योरम लगाएँगे तो हमें पता चलेगा order of the subgroup divide order of the group. तो order of P intersection Q divides order of P which is 3, ऐसे ही order of P intersection Q divides order of Q which is 5। तो ऑर्डर ऑफ क्यू अगर 5 है तो ये क्या वैल्यू देगा आपको, डिवाइजर्स 1 और 5, इधर से क्या मिल जाएगा 1 और 3 मिल जाएगा। ठीक है बेटा, यहाँ पे तो आप इसको डायरेक्ट, इसको ऐसे कर लो यहाँ से डायरेक्ट, ये ज़्यादा आसान रहेगा आपको कि order of P intersection Q divide करता है ऑर्डर ऑफ पी को भी और क्यू को भी करता है, तो इनके जीसीडी को भी डिवाइड करेगा, इनके जीसीडी को भी डिवाइड करेगा जो कि 3 और 5 है। <coughs> 3 और 5 का जीसीडी कितना आएगा, 1 आएगा क्योंकि को प्राइम है। तो order of P intersection Q की एक ही पॉसिबिलिटी आ गई विच इज 1, तो पी इंटरसेक्शन क्यू क्या बन गया आपके पास, आइडेंटिटी बन गया। ठीक है बच्चों, तो हमें यहाँ से पता चला कि पी और क्यू, पी क्या है एक, अ, सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर 3 और ये है subgroup of order Q 5, और दोनों में से कोई एक नॉर्मल है। ठीक है, और पी इंटरसेक्शन क्यू जो है वो आइडेंटिटी है। ठीक है, अब आपको पता है कि अगर मुझे प्रोडक्ट ग्रुप सब ग्रुप का ऑर्डर निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, order of P Q is order P into order Q upon order P intersection Q. तो इसमें वैल्यू डाल दो, ऑर्डर ऑफ पी 3 है, ऑर्डर ऑफ क्यू 5 है, order of P intersection Q आपका 1 निकला है तो ये आ गया 15। तो पी क्यू क्या था, नॉर्मल सब ग्रुप था, पी क्यू एक नॉर्मल सब ग्रुप था, नहीं पी क्यू एक सब ग्रुप था, पी क्यू एक सब ग्रुप था जिसका ऑर्डर 15 निकल आया। अगर मैं पी क्यू को नॉर्मल शो कर दूँ तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि मुझे यही शो करना है कि एक नॉर्मल सब ग्रुप है जिसका ऑर्डर 15 है। अभी तक मैं सिर्फ इतना शो कर पाई हूँ कि पी क्यू एक सब ग्रुप है जिसका ऑर्डर 15 है। अब मैं शो करूँगी कि पी क्यू एक नॉर्मल सब ग्रुप है जिसका ऑर्डर 15 है। तो देखो बेटा, आप इंडेक्स की बात कर लेते हैं। Index of P Q in G क्या होता है, इसी से नो-, नोटेशन है ये जी, और ऐसे ये कॉलन लगा के पी क्यू लिखते हैं, इसका इंडेक्स होता है, मीनिंग इंडेक्स मतलब number of cosets of P Q in G. तो इसका फॉर्मूला होता है order G upon order P Q. G का ऑर्डर 30, पी क्यू का ऑर्डर 15, तो 2 आ गया। अब आपके पास बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, subgroup of index 2 is always normal. ठीक है, तो पी क्यू क्या बन गया, सब ग्रुप बन गया जिसका इंडेक्स 2 है, तो ये नॉर्मल हो गया। तो मुझे यही प्रूफ करना था, P Q is a normal subgroup of G of order 15। तो मैंने आपको बेटा दो बड़ी बड़ी बातें बताई कि अगर जी एक ग्रुप है ऑर्डर 30 का, ठीक है, तो एक तो वो नॉट सिंपल होगा, नॉट सिंपल मतलब it has a proper normal proper normal sub group, मतलब आइडेंटिटी और ग्रुप के अलावा भी उसके पास नॉर्मल सब ग्रुप है। तो वो पूछ रहा है कि वो कौन सा होगा नॉर्मल सब ग्रुप, तो वो हमने बताया पी क्यू है जिसका ऑर्डर 15 है, ठीक है। और भी है, 5 ऑर्डर का भी था नॉर्मल, उससे भी हो गया था प्रूफ। तो मैंने दो चीजें आपको प्रूफ करा दी कि ग्रुप ऑफ ऑर्डर 30 एक तो नॉट सिंपल है और उसके पास 15 ऑर्डर का एक नॉर्मल सब ग्रुप भी है। उसके पास 5 ऑर्डर का भी एक नॉर्मल हो सकता है, 3 ऑर्डर का भी हो सकता है, बट कंफर्मेशन किसकी हो गई है हमारे पास, P Q is a normal sub group of G of order 15। 5 और 3 का तो अभी तक तो हमने जितना काम किया उससे हमें पता कर चल रहा है या तो 3 या 5, एटलीस्ट दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अभी तक तो हमें एटलीस्ट ही पता चला है। चलिए अब नेक्स्ट निकालते हैं और एक रिजल्ट निकालेंगे कि अगर ग्रुप का ऑर्डर 30 है then G must have a unique Sylow 3 subgroup and a unique Sylow 5 subgroup. तो उसके पास या तो एक, उसके पास यूनिक साइलो 3 सब ग्रुप, अब वर्ड है एंड, देख रहे हो अभी तक तो हमने काम किया था, हमें पता चल रहा था या तो एन थ्री वन है या फिर एन फाइव वन है। अभी तक हम इसको एक्सप्लोर करते आए थे कि या तो एन थ्री वन है या एन फाइव वन है। अब मैं आपको कह रही हूँ नहीं, एन थ्री भी वन ही है and N five is one. मतलब अब मैंने क्या शो करना है, अभी तक तो मैंने शो करा था कि केस 4 इज नॉट पॉसिबल, अब मैं शो कर दूंगी केस 2 भी पॉसिबल नहीं है और केस 3 भी पॉसिबल नहीं है, only case 1 is possible. Case 1 है मेरा एन थ्री इक्वल टू वन और एन फाइव इक्वल टू वन, मतलब सिर्फ एक ही साइलो 3 सब ग्रुप है और एक ही साइलो 5 सब ग्रुप है, दोनों के दोनों यूनिक है, दोनों यूनिक होंगे तो दोनों नॉर्मल भी हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको पता चलेगा कि ग्रुप ऑफ ऑर्डर 30 के अंदर एक ही केस पॉसिबल था, that is first case N three equal to one और एन फाइव इक्वल टू वन, ठीक है। अब ये शो करते हैं, तो देखिए बेटा पहले मैं ये केस 4 पॉसिबल नहीं है ये मैं शो कर चुकी हूँ, अब मैं शो कर देती हूँ केस 2 भी पॉसिबल नहीं है, केस 3 भी पॉसिबल नहीं है, तो अपने आप एक केस बच जाएगा, केस 1 वही पॉसिबल होगा। तो come to case 2, case 2 था आपका एन थ्री इक्वल टू वन और एन फाइव इक्वल टू सिक्स। मैंने बताया जब भी 1 हो कोई चीज़ आपके पास number of Sylow sub group 1 आ रहे हैं तो यूनिकनेस की बात हुई तो नॉर्मल जरूर होगा। तो हमने लिखा साइलो 3 सब ग्रुप यूनिक है, यूनिक है तो नॉर्मल है, नॉर्मल है हमने उसका नाम रख दिया पी। और एन फाइव की वैल्यू क्या है, 6 है, तो मेरे को पता चला साइलो 5 सब ग्रुप मेरे पास 6 है, तो उन 6 साइलो 5 सब ग्रुप्स का नाम मैंने रख दिया K one K two till K six. Clear है बच्चों? अब देखो जो यूनिक है ना ये पी वाला, इसके अंदर कोई एलिमेंट लिया ए, फिर से लग्रांजेस थ्योरम की करोलरी लगाएंगे, order of A divides order of the group, तो ऑर्डर ऑफ पी क्या है 3, तो फिर से आपके पास क्या आ गया ऑर्डर ऑफ ए की दो ही पॉसिबिलिटीज आके रह जाएंगी, 3 के कितने डिवाइजर है 1 और 3, तो ऑर्डर ऑफ ए कितने आ जाएंगे, या तो 1 आएगा या फिर 3 आएगा। और number of elements order of 3 के क्या होंगे, देखो ना, क्योंकि पी क्या था, ऑर्डर ऑफ पी आपका 3 है, a group of prime order है, प्राइम ऑर्डर है तो ये साइक्लिक है, अगर ये साइक्लिक है तो इसके अंदर number of elements of order 3 कितना होगा, फाइव थ्री, फाइव थ्री कितना है 2। तो हमें पता चला कि पी के पास दो एलिमेंट होंगे जिनका ऑर्डर थ्री होगा। अब के आई पे आ जाओ। के आई क्या है? के आई भी एक साइक्लिक ग्रुप है क्योंकि उसका ऑर्डर भी प्राइम है। अगर वो साइक्लिक है तो उसके एलिमेंट कोई भी लेंगे तो बी अगर मैंने उसका कोई एलिमेंट लिया तो ऑर्डर ऑफ द एलिमेंट अगर डिवाइड कर रहा है ऑर्डर ऑफ ग्रुप को, तो ऑर्डर ऑफ बी के पास भी दो ही पॉसिबिलिटीज आई, या वन या फिर फाइव। अगर मान लो उसके पास फाइव ऑर्डर के कितने एलिमेंट होने चाहिए, ये मुझे कैसे पता चलेगा? क्योंकि आपको पता है साइक्लिक ग्रुप है तो साइक्लिक ग्रुप के पास number of elements of order five कितने होते हैं? Five five which is equal to four. तो आपके पास के वन के पास चार एलिमेंट आए ऑर्डर फाइव के, के टू के पास भी चार, ऐसे के सिक्स के पास भी फोर आ गए, तो टोटल कितने आ गए? Four into six twenty four. तो ट्वेंटी फोर एलिमेंट्स तो ऑर्डर फाइव के आ गए, ठीक है। ये देखो ट्वेंटी फोर एलिमेंट आए ऑर्डर फाइव के, दो एलिमेंट हमारे निकले थे ऑर्डर थ्री के, और ये जो कुछ भी हो इनमें एक आइडेंटिटी भी जरूर आएगा इन सबके पास, ठीक है ना, क्योंकि ग्रुप ग्रुप ले रखा है, जितने भी ये सब ग्रुप्स होंगे इनके पास जो है आइडेंटिटी तो जरूर होगी, तो एक आइडेंटिटी भी आ गई। तो इन सबका टोटल किया तो कितना आया? ट्वेंटी सेवन। ग्रुप है ऑर्डर थर्टी का, ठीक है, ग्रुप का ऑर्डर थर्टी है जिसमें सत्ताईस एलिमेंट तो मैंने निकाल लिए, ठीक है। अब देखो साइलो थ्री सब ग्रुप जो था वो मैंने यूनिक लिया हुआ था विच इज नॉर्मल, नॉर्मल था तो पी नॉर्मल इन जी था, बट साइलो फाइव सब ग्रुप मैंने छह ले रखे थे, तो यानी कि वो तो यूनिक नहीं थे, वो यूनिक नहीं थे तो वो नॉर्मल भी नहीं थे, ठीक है। तो मैंने ऐसा कोई भी एक सब ग्रुप ले लिया क्यू, तो मुझे पता चला कि पी तो नॉर्मल है बट क्यू सिर्फ एक सब ग्रुप है। तो फिर से वही प्रोडक्ट ऑफ सब ग्रुप का आपको पता है कि अगर एक नॉर्मल हो दूसरा सब ग्रुप हो तो उनका प्रोडक्ट जो होता है वो सब ग्रुप होता है। तो P Q is a sub group of G आ गया, ठीक है बेटा। अब देखो सबको पता है intersection of two sub group is a sub group, ये चीज आप पहले भी यूज कर चुकी हो। तो P intersection Q is contained in P, P intersection Q is contained in Q है, तो ये इसके सब ग्रुप बन गए, तो इनके ऑर्डर को डिवाइड करेंगे लैग्रेंजिस थ्योरम से, तो आपने कर दिया। तो ये इनके जीसीडी के ऑर्डर को भी डिवाइड करेंगे, तो जीसीडी का ऑर्डर वन था, तो दोनों के बीच में कॉमन एलिमेंट सिर्फ आइडेंटिटी आ गया, ठीक है बच्चों। तो हमने ऑर्डर ऑफ पी क्यू निकाला, ऑर्डर ऑफ पी क्यू निकाला तो order P into order Q, यही फॉर्मूला होता है इसका, सब बच्चों को याद है। फॉर्मूले में वैल्यू डाल दी, इंडेक्स निकाला, ये सब पुराना रिपीट होता जा रहा है इसके अंदर क्योंकि मुझे यहाँ जरूरत थी तो मैंने इसलिए इंडिपेंडेंटली कर भी दिया। इंडेक्स निकाला तो आपका ये टू आ गया, ठीक है, जैसे हमने ऊपर किया था। तो पी क्यू क्या आ गया, नॉर्मल इन जी आ गया, क्योंकि sub group of index two is always normal. अब पी क्यू के खुद के ऊपर ये देखो पी क्यू क्या है, फिफ्टीन, फिफ्टीन है थ्री टू फाइव, तो अब three does not divide five minus one which is equal to four. देखो मैं यहाँ पे ना एक नया रिजल्ट यूज करने जा रही हूँ, ये मैं आपको आगे के लेक्चर्स में प्रूफ करा दूंगी। देखो कि अगर कोई ग्रुप है जिसका ऑर्डर पी क्यू है, where P and Q both are primes, और पी छोटा वाला प्राइम और क्यू बड़े वाला प्राइम है, and P does not divide Q minus one, ठीक है, तो जी जो होता है साइक्लिक होता है। ये रिजल्ट आप याद कर लें, मैं प्रूफ भी करा दूंगी आपको इसको, ठीक है। तो हमने इसका इस्तेमाल किया यहाँ पे कि three does P does not divide Q minus one, तो इससे मुझे पता चला कि ये जो ग्रुप है ये साइक्लिक है। तो पी क्यू बन गया साइक्लिक और पी क्यू बन गया नॉर्मल, और पी क्यू का ऑर्डर आ गया 15, ठीक है ना, ये सब बातें हमें पता चली। तो number of elements of order 15 कितने होंगे, क्योंकि साइक्लिक है ना, साइक्लिक है तो number of elements of order 15 हो जाएँगे 5 15, 15 होता है 5 इंटू 3। तो आइलर 5 फंक्शन कैसे कैलकुलेट होता है, आपको पता है कि 5 5 डॉट 3 का क्या होगा, पहले तो 5 के अंदर से 1 माइनस, फिर 3 के अंदर से 1 माइनस, फिर आपको पता है इनकी पावर्स में से एक एक माइनस हो जाता है, तो 5 की पावर 1 है तो 1 माइनस 1, 3 की पावर 1 है तो 1 माइनस 1, एक एक पावर में से माइनस होता है। इसको सॉल्व किया आपने तो 8 आ गया, तो हमें पता चला 8 एलिमेंट और मिल गए हमें ऑर्डर 15 के, ठीक है। तो 27 हम पहले निकाल चुके थे एलिमेंट, 8 एलिमेंट अब मिल गए तो 35 एलिमेंट मिल गए। तो 35 एलिमेंट तो हो नहीं सकते क्योंकि ग्रुप खुद ही ऑर्डर 30 का है। तो किसका मतलब हमारे को कॉन्ट्राडिक्शन मिली, कॉन्ट्राडिक्शन है इसका मतलब केस 2 पॉसिबल नहीं है। बिल्कुल सेम तरीके से बेटा आप शो कर सकते हैं कि केस 3 भी पॉसिबल नहीं होगा। इसमें भी आपको नंबर ऑफ एलिमेंट्स ही काउंट करने हैं। तो करने का तरीका वही रहेगा कि अगर मेरे पास एन थ्री टेन है और एन फाइव वन है, मैंने आपको बताया ना जब आपको 1 दिखे तो पहले तो उसकी नॉर्मेलिटी को ही यूज़ करो कि एन फाइव वन है तो वो यूनिक है, यूनिक है तो वो नॉर्मल है, तो यूनि उसका नाम हमने रख दिया के। ऐसे ही N three equal to ten है तो ये तो नॉर्मल नहीं होगा क्योंकि 10 आ रहे हैं इसके पास, तो हमने कोई भी एक नाम रख, एच जो मिल गया वो यूनि नॉर्मल मिल, एक नॉर्मल मिल गया और एक आपको सब ग्रुप मिल गया, तो उसका प्रोडक्ट जो होगा वो भी एक सब ग्रुप बनेगा। जैसे आपने पहले शो किया कि वो जो है एक ग्रुप ऑफ ऑर्डर 15 बना रहा था, तो वही सेम चीज़ आप यहाँ पे भी कर सकते हो, क्योंकि एच के एक साइक्लिक सब ग्रुप बन गया ऑर्डर 15 का, तो number of elements of order 15 कितने आएँगे, 5 15 which is equal to 8। ये सब आपने अभी ऊपर जो किया बिल्कुल सेम तरीके से ही हो जाएगा। फिर इसके पास number of elements of order 3 कितने आएँगे, जो, जो एच था इसके पास 5 3 थे क्योंकि साइक्लिक है, a group of order prime is always cyclic, तो ये साइक्लिक है तो इसके पास 3 ऑर्डर के 5 3 इक्वल टू 2 एलिमेंट्स आए। 10 साइलो 3 सब ग्रुप हो गए तो कितने एलिमेंट हो गए, 2 इंटू टेन ट्वेंटी, ठीक है बेटा। ऐसे ही number of elements of order 5 कितने आएँगे, 5 5 5 5 कितना होता है, 4, तो 4 एलिमेंट्स यहाँ से आ गए। तो अब टोटल कितने हुए देखो, मैंने यहाँ लिख के दिखाया, ये 1 तो आइडेंटिटी का, ये 4 एलिमेंट्स आए ऑर्डर उसके number of elements of order 5 in S five का मतलब है साइलो 5 सब ग्रुप, ठीक है, ये एस फाइव से कंफ्यूज मत हो जाना, साइलो 5 सब ग्रुप्स, ठीक है। और 20 एलिमेंट्स निकले number of elements of order 3, और 8 एलिमेंट आपके किसमें निकले, एच के के अंदर निकले ऑर्डर 15 के। तो ये टोटल कितना बैठ गया बेटा, 33 बैठ गया। बिल्कुल जैसे आपने केस 2 को किया ऐसे ही केस 3 को करना है। अब इसमें भी आपको 3 ऑर्डर के 5 ऑर्डर के सारे एलिमेंट निकाल लेना, एक आइडेंटिटी और एक जो प्रोडक्ट सब ग्रुप बना था ना एच के जो कि ऑर्डर 15 का है उसके एलिमेंट्स निकाले, तो ये 33 निकल कर आ गए। तो which is again not possible, तो हमारा केस 3 भी पॉसिबल नहीं हुआ। तो हमने सबसे पहले शो किया था केस 4 पॉसिबल नहीं है, फिर हमने शो कर दिया कि केस टू पॉसिबल नहीं है, केस थ्री पॉसिबल नहीं है, तो अब एक ना एक तो पॉसिबल जरूर होना है। तो बचा हुआ केस कौन रह गया, सिर्फ फर्स्ट केस रह गया। फर्स्ट केस था N three equal to one और N five equal to one, तो मेरे को पता चला N three equal to one है और N five equal to one है। अब डेफिनेटली ये यही होंगे, तो इसका मतलब एन थ्री वाला मतलब साइलो थ्री सब ग्रुप भी नॉर्मल हो गया और साइलो फाइव सब ग्रुप भी नॉर्मल हो गया आपके पास, ठीक है। तो there are unique Sylow three subgroups and unique Sylow five subgroups in the group of order thirty. Clear हो गया बच्चों सबको? तो अब मैंने आपको थोड़ा सा क्या रह गया इसमें बताना, let me सी कुछ रह रहा है तो हो गया। There is a unique Sylow three subgroup, ठीक है, बस वही सब है, ठीक है बच्चों, सबको समझ आ गया खूब अच्छे से यहाँ पर। तो ये बेटा देखो बहुत लंबा लेक्चर हो गया है आज का, काफ़ी काम मैंने क्योंकि एक ही क्वेश्चन में आपको करवा दिया है, पर आप इसको ना दो बारी रिपीट कर लेना बेटा। दो बारी रिपीट करने से ना आपको स्टेप्स लर्न हो जाएँगे, स्टेप्स लर्न हो जाएँगे। आप इससे आगे के जितने क्वेश्चंस करोगे ना आपको पता चलने लगेगा कि यही एक कॉन्सेप्ट है जो यूज हो रहा है हर जगह पे। हर जगह पे आप ऐसे ही एक नॉर्मल मिल रहा है आपको, दूसरा सब ग्रुप मिल रहा है तो उसका प्रोडक्ट सब ग्रुप बन जाता है, फिर हम उसका इंडेक्स निकाल लेते हैं, नॉर्मल बन जाता है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स निकाल लेते हैं। ऑलमोस्ट सेम ही कॉन्सेप्ट होगा, हर क्वेश्चन में सेम नहीं बट ऑलमोस्ट काफ़ी सारा जो होगा हमारा सेम ही चलता जाएगा। तो आपको ये लर्न भी होना शुरू हो जाएगा और आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। तो नेक्स्ट उसमें आपको दूसरे ग्रुप का कराती हूँ काम, ठीक है, ग्रुप ऑफ order forty है शायद, उसका कराऊंगी। टिल then बच्चों पढ़ाई करते रहें, ऑल the best.